सबको नमस्कार दिली में कल रात को बारा बजे तक 6923 टोटल कोरोना के केस पाए गए हैं इसमें से 2079 केस ठीक होके अपने घर जा चुके हैं अभी तक टोटल 73 लोगों की कोरोना की वज़े से मौत होई है और इस वक्त 4781 लोग अभी भी कोरोना का इलाज उनका चल रहा है तो 6923 में से 4781 लोगों का इलाज चल रहा है और 2079 लोग ठीकों के घर जा चुते हैं हमने इसको जब एनलाज किया तो देखा कि 82 प्रतिशत लोग जिनकी डेथ हुई है उनमें 82 प्रतिशत लोग 50 साल से ज्यादा उम्र के थे तो देखने में या रहा है कि बुजर्गों की मौत जादा हो रही है मैंने पहले भी का था और सभी सरकारें भी बार बार बोल रही है कि हमें अपने बुजर्गों का खास तोर से खयाल रखना है सभी बुजर्गों को भी अपना खयाल रखना है घर से बाहर निकलने, घर से बाहर ना निकलें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, हाथ भार-बार धुएं और जो भी प्रिकॉशन ले सकतें लें, आपकी जान हम सब लोगों के लिए बहुत कीम्ती है, सभी बुजर्गों से मेरी हाथ जोड की अपील है ये जो 6923 केस पॉजिटिव हुएं हैं, इनमें केवल 1300 केस इस टाइंग अस्पतालों के अंदर हैं सॉरी, 1476 केस केवल अभी अस्पतालों के अंदर हैं लगबग मोटे मोटे तौर पे 7000 केस मान लेते हैं पॉजिटिव हुए, 7000 में से डेड़ हजार के करीब केस जो हैं वो अस्पतालों के अंदर हैं बाकी सारे केस या तो माइल्ड सिम्टम्स हैं और या एस्पतालों में हैं और ये डेड़ हजार केस जो अस्पतालों में हैं, इनमें भी 91 केस ऐसे हैं जो ICU में हैं और 27 केस ऐसे हैं जो वेंटिलेटर पे हैं इन फैक्ट जो जो सीरियस केस हैं एक एक केस पे मैं रोज नजर रखता हूँ रोज उनका पता करता हूँ कि क्या उनको कैसे बचाया जाए किसी को मरने नहीं देना अपने को कोशिश ये करनी है कि सब लोग सही सलामत जिन्दा ठीक को के अपने घर लोटे हैं तो हम यह देख रहे हैं कि अधिकतर केस जो हैं वो माइल्ड या एसिम्टोमेटिक है लगभग 75 परिस्टिशत के करीब केसे एसिम्टोमेटिक के माइल्ड केसे हैं उनका अब केंदर सरकार ने आदेश निकाले हैं कि उनका इलाज अगर हम चाहे है थोड़ा सा खांसी है जादा दिक्कत नहीं है उन सब लोगों के घर पे इलाज का हमने इंतिजाम किया है हमारी टीम उनके घर पे जाती है उनके पूरे परिवार को बिठा के सब समझाती है कि आपको कैसे करना है देखके आती है उनके घर पे पहले कि क्या उनके घर में अलग कमरा है? किया उनके घर में एक अलग टॉयलेट है? क्या उनको अलग से घर के अंदर सोशल आइसोलेशन किया जा सकता है? अगर उनके घर में ये सुविधाई हैं तो फिर उस मरीज को अपने घर में ही उसका इलाज करने की इजाज़त दी जाती है इसमें इलाज तो ही नहीं करोना में तो वो अपने घर में ही आईसोलेट हो जाते हैं डेली हमारी टीम की तरफ से उनको फोन जाता है लगातारों के टच में रहते हैं उनको फोन नमबर दे दिया जाता है अगर उनको किसी भी तरह की तकलीफ हो तो तो वो हम से संपर्क में रह सकते हैं, जिन लोगों के घर में ऐसे home quarantine करने के लिए अलग से कमरा नहीं है, उन लोगों के लिए फिर हम लोगोंने कुछ COVID care center बनाए हैं, COVID health center बनाए हैं, वहाँ पे फिर उन लोगों को हम ले आते हैं, लेकिन और उन लोगों को वहाँ पे हम रख इंबुलेंस की थोड़ी दिक्कत हो रही थी मुझे ये बताया गया था कि कुछ लोगों को फोन करने के बाद एंबुलेंस के लिए कुछ-कुछ घंटे इंतजार करना पड़ रहा है कल हम लोगों ने आदेश निकाल के सरकारी एंबुलेंस तो थी हमारे पास हमने कई सारी प उपने अस्पतालों के लिए काम ने करेगी जो एंबुलेंस प्राइवेट में थी और जो एंबुलेंस प्राइवेट अस्पतालों की थी वो वहां काम करती रहेंगी लेकिन अगर उनको फोन जाता है और कोई ड्यूटी सरकारी दी जाती है तो उनको वो सरकारी ड्यूटी भ लिकत अब खतम हो जाने चाहिए हमारे बहुत सारे जो कोविड की लड़ाई है यह लड़ाई है हमारे डॉक्टर्स लड़ रहे हैं हमारे नर्सेज लड़ रहे हैं पुलीस के लोग लड़ रहे हैं civil defense volunteers लड़ रहा है हमारे बहुत सारे teachers हैं जो लगए हों हैं हमारे बहुत सारे आंगनवाडी वाले áशा वरकर्स हैं बहुत सारे और बहुत सारे लोग हैं जो फ्रंट लाइन पर लड़ रहे हैं और वो अपनी एक तरह से मेहनत कर रहे हैं जान जोखी में डाल रहे हैं हमारा फर्ज बनता है कि इनके लिए हम जो कुछ कर सकते हैं करें और अभी तक कर भी रहे हैं हम लोग दिली सरकार उसके बारे में बहुत समवेधन शील है और समय समय पर जो भी हो सकता हम करते हैं कल हमने अदेश निकाला था कि हमारा राजीव गांदी सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिल जिसको कोविड हॉस्पिटल हमें डेक्लियर किया है उसके साथ हम लोगों ने दो तीन फाइव स्टा होटेल्स एटैच कर दी हैं एक तरह से वो होट अगर कोई भी कोविड वारियर बिमार पड़ता है कोविड हो जाता है उसको तो उसका इलाज करने के लिए हमने अच्छी विवस्था करने के लिए फाइव स्टा होटेल्स में उसकी विवस्था किया बताईए क्या गलत किया मुझे तो लगता है कि हमें करना चाहिए उनक पूरे समाज की है, पूरे देश की है, मुझे कल बहुत दुख हुआ, जब हमने यह order पास किया, तो विपक्ष के लोगों ने इस order का खूब मजाक उड़ाया, इसके खूब criticism किया, कि इन लोगों को special सुविधाएं क्यू दी जा रही है, मैं आप से पूछना चाहता हूं कि क् कोविड से हमारी रक्षा करने वाले कोविड वारियर्स को special सुविधाएं मिलनी चाहिएं की नहीं मिलनी चाहिएं, बिल्कुल मिलनी चाहिएं, क्या तकलीफ है, अगर एक दो, तीन, पांच, दस करोड रुपए खर्च हो गए, इन लोगों को बचाने के लिए, इसमें क्य परांद देते हैं, इसमें क्या दिक्कत है, अभी एक पुलिस, पुलिसमें थे हमारे, अमित राना जी, कुछ दिन पहले करोना के वज़े से उनकी मौत हो गई, करोना से लड़ते लड़ते उनकी मौत हो गई, हमारी रक्षा कर रहे थे, उनके परिवार के लिए मैंने एक क कि सम्मान एलान किया, सम्मान राशी का एलान किया, इसमें विपक्ष को क्यों तक्रीफ है, मेरा सबसे यही निवेदन है कि ये टाइम राजनेती करने का नहीं है, ये टाइम सब को मिलके कोरोना से बचने के लिए हम क्या कर सकते हैं, देश के लिए क्या कर सकते हैं, समाज क दूसरे की मदद करें, सरकारों की मदद करें, समाज की मदद करें और एक दूसरे का साथ दें। मैं देखरा ovun कि अभी भी मैं सोशल मीडिया पर देखता हूं इधर उपते हूं प्रवासी मझदूर कि अभी सडकों के ऊपर बड़ी तादाद के अंदर एक जगे से दूसरी जगे जाने की कोशिश कर रहा हूँ है और जब उनकी हालत देखते ओं कि मैं इंट्रव्यूस पढ़ता हूं, उनके बयान पढ़ता हूं, कई-कई दिनों तक चल रहे हैं, पैरों में छाले पढ़ गए, कई-कई दिनों तक कुछ भी नहीं खाया, घर से जो रोटियां लेके चले थे, वो रोटियां खतम हो गई हैं, रास्ते में कोई मदद गरने पाला नहीं है, कई लोगों ने अपने कंधे के ओपर उपने बच्चों को बिठाया होता है, एक आदमी देखा जो अपनी बुड़ी मा को अपने गोद में लेके पता नहीं कितने किलो मेटर चल चल चुका था, बहुत तकलीफ होती है, ऐसे लगता है जैसे पूरा का पूर करने के जुरूद नहीं है, जो जो लोग दिली में दूसरे राज़्यों के ऐसे हैं, जो फसे होए हैं और जो जाना चाहते हैं, हम उनका इंतिखान कर रहे हैं, अभी तक हमने आपके खाने और रहने का इंतिखादा कि अवा था, मेरी आप से निवेदन है, पहला निवेद लेकिन अगर कोई फसे हुए हैं और जाना ही चाते हैं हम आपके लिए ट्रेंज का इंतिजाम कर रहे हैं एक ट्रेंज मध्यपरदेश जा चुकी है एक ट्रेंज हमने बिहार भेजी अभी और ट्रेंज का इंतिजाम कर रहे हैं केंद्र सरकार से भी बात कर रहे हैं दूसरे र प्रेदल चलना बिना खाई पिये ये भी सही है हम आपकी जिम्मेदारी लेते हैं प्लीज आप इस तरह से मत निकलिए हम आपके लिए इंतिजाम कर रहे हैं हम हैं आपका ख्याल रखने के लिए विश्वास कीजिए धन्यवाद